प्रिवर्तन यातरा जो दंते वाड़ा से सुरू हुई थी आज रायपुर पहुंची है और रायपुर में आप देख सकते हैं किस तरीके से भव साउगत किया जारा है प्रिवर्तन यातरा का बीजेपी के नेताओं के द्वारा जो है तमाम बीजेपी के दिगजनेता के कारकरताओं में जो है उत्सा आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो उत्सा देखने को मिल रहा है बुलेट्ट गाडियां और तमाम तरीके से जो है बीज़ेपी जो है परिवरतन यात्रा निकाल रही है पूरे ये परिवर्तन यात्रा का परिवर्तन यात्रा को लेके बाजपा के कार करता हूँ, मैं बहुत उत्सा देखने को मिल रहे हैं, यहां मौजूद है, बहुत से महिला हैं, क्या लगता है परिवर्तन यात्रा का कितना परिवर्तन देखने को मिलेगा चुना हैं? परिवरतन यातरा का परिवरतन हैंड़ादडएट फर्सेंट हो गांगरेश की सरकार को हम लोग उठापकर फेकेंगे और फिर से भाजपा की सरकार लाएंगे जो परिवरतन यातरा नीकली है उसको बहुत जादा रिस्पॉंस मिलल रहा है पब्लिक भी चाहती है कि एक बार जो दोखा खाए दबल दोखा नहीं खाएंगे और भाजपा की सरकार बनाएंगे और भी तमाम महिला हैं मौजूद हैं क्या लगता है बीजेभी की परिवर्तन यात्रा का कितना प्रभावत 2023 के विदान सबा चुनाओं में देखने हैं बहुत ज़्यादा इसका प्रभार हैगा कि सभी जनता अभी त्रस्त हो गई है भूपेश सरकार से और इस बार हमारी भाजपा की सरकार बनेगी भाजपा को वैसे परिवर्तन यात्रा की जर्रत क्यों पड़ी भाजबा को परिवर्तन यात्रा की जर्रत इसलिए पड़ी कि ये जो भुपेश सरकार है वो बोले थे जब सरकार बनी तब की सराब बंदी बंद करेंगे करके लेकिन कुछ भी वादा पूरा नहीं किये हैं इसलिए लोगों को विश्वास के खेले हैं इसलिए परिवर्तन य पूरा नहीं किये वादा खिलापी किये है इतले हमको परिवर्तन यात्रा की जरूरत पड़ी है और भी तमाम देख सकते हैं भीड मौजूद है पूरी जनता जो है बीजेपी की परिवर्तन यात्रा के स्वागत के लिए जो है या सड़कों पर हैं लोग हमारे साथ साथ में यह सरकार आई थी इसने जनता किया पेक्चाओं के अनरुप काम नहीं किया इस प्रदेश के अंदर अरजक्ता का वातावन निदेंबित हुआ है भूग भय और ब्रश्टाचारी सरकार की सबसे बड़ी कहानी हो गई रादी निर्मान के बात में 36 गण में पलायन खतम हो गया था रोजगार के सुनेरे आउसर मिल गए यहां के बेरोजगार नोजवान पूछ रहें कि रोजगार के आउसर कहां है आपकी हुडिंग लगी कि हमने पांट लाग नोक्री दी है और विदान सभा मुटतर देर कि बीस हजार नोक्री दी है किसको सत्य माने आप अपने दारूबंदी की बात कि 36 गड़ के अंदर लूट खसोट के नए ने आया में सरकाद निर्मित कर रहें बेरोजगार नोजवान पीएसी की तैयारी किया लगातार गारती इंतर यह अमोर्चे सुईसे को उठाता रहा और हाई को उसके बात में पीएसी की रिजल्ट क लोग लगाना पड़ी और एक परिवार के अठारा लोग कैसे उसमें आ गए यह राजदानी राइपूर सहर है बहुत दुख के साथ में केना पड़ता पने पांस साल के अंदर राइपूर सहर के अंदर मानी मुक्यमंत्री जी आपने एक काम बता दो एक सिंगल काम जिसका भूमी पुजन आपने किया और जिसका लोकारपन आप कर रहा है यह सहर नहीं है कबाड़ापूर हो गया राइपूर नहीं होकर के पुरा कबाड़ा करके रख दिए राइपूर सहर का चारो तरफ गड़े लूट खसोड ठाने भीक रहे हैं गांजा अफिम चरियस सहर का य छेतर की जनता पूछ रही है पुरा रायपूर पूछा यह राजधानी है साथ इस राजधानी के प्रतिया आपका सोतेला विहवार क्यों ऐसे कौन से 36 गड़ के आयाम नहीं है जो एक कांग्रेस पारिटी ने आयाम को प्राप्त करने के लिए क्या नहीं किया जुआ नहीं महाढ ceux से लिए ग्रीब के चावल खाने वाली है सरकार एक दिन एरे पर देश के अंदर आ अंदर करके 17 परिवारों को बीपी ऎल परिवारmed रहने वाले गरीब परिवारों को मकानों का हग छिनने वाले एक दिन पहले आकर कि रहूल गांदी उसका सिला लेकुल गोश्टना करते हैं चला चली की बेला में जंता को गुम्रा कब तक करो के साथ और इसलिए पुरे प्रदेश का वातारों दूसीत हो गया तो बदल के रह कांच की हंडी एक बार चलती है साब बार बार नहीं च्ड़त एक बार जंता भुगत चुकी है जन गोश्ना पत्र कारिण कि पार्टिवाद का था न था कम को दारू बन्दी में धरू बंदी ने करेंगे के तो आन्र मैं ये घंगजो ले करके बता दे कि राइपुर सहर के अंदर 20 करोड तक का एक काम कांग्रेस पालटी के पुरे दिगज नोज बता दे मैं राजनिती छोड़ दूँगा क्या किया इनों ने पुरा सहर खुदा पड़ा है साब कलेक्टर कारले के पास में रेप हो जाता पता नहीं लगता चोखी के पास में रेप हो जाता पता नहीं लगता कानून वियोस्ति की दज्जे उटने इस सहर में रोज पुलिस वाले जुलूस निकाल के दिखाते हैं कि इत्ते गुंडे पकड़े इत्ते गुंडे पकड़े अर महादेव के सहर अपना कोन है? क्या चंद्राकर बंदू उसे? और इस देश का प्रदेश का दुरबाग के साथ आदे रेल में, आदे जेल में और आदे बेल में अब करे तो करे क्या? तो अपना ते इतना ही कहना बदल वो तो आप हमारे साथ देख रहे थे राजिस मुड़त जी उनका साफ तोर पर कहना है कि एदारी बदलबो अब देखने वाली बात होगी कि बदलबो सच में बदलता है या फिर जो है यूँ ही चलता रहेगा फिलाल कले इतना ही देखते रहे ये वोकल्टिक में